नमस्कार, मैं हूं सच्चिदानंद वशिष्ठ। और सब जनों, आने वाला जो जून है उसमें मेष राशि के लिए जून में ग्रह गोचर क्या कह रहे हैं उसकी जानकारी देने का प्रयास कर रहे हैं। वैसे तो मई में और जून में कोई खास अंतर नहीं है, केवल मात्र तारीखों का अंतर है, तारीखों के फलादेश का अंतर है। बाकी तो बृहस्पति भी वही हैं, राहु भी वही हैं, शनि भी वही हैं और बाकी जितने जो ग्रह हैं वो यथा यथा स्थान हैं, लेकिन उसमें कुछ अंतर मात्र होगा। तो अब मेष राशि के लिए बृहस्पति और राहु आपकी राशि पर ही विद्यमान हैं। तो बृहस्पति विद्यार्थियों के लिए और सगाई संबंध वालों के लिए, इनके लिए बहुत अच्छा फल देने वाले हैं, लेकिन सावधान रहना, राहु की भी दृष्टियां वहीं पर पड़ रही हैं, हो सकता है उसके अंदर कुछ रुकावट, कुछ विक्षेप जो है वो डाल दे। शनि आपके ग्यारहवें स्थान में चल रहे हैं और ग्यारहवें स्थान का शनि प्रायः अच्छा ही फल देता है, लेकिन इसकी दृष्टि लग्न के ऊपर जा रही है, तो लग्न के ऊपर दृष्टि जाने के कारण से कुछ मानसिकता ऐसी बन जाती है कि व्यक्ति गलत डिसीजन ले लेता है और गलत डिसीजन के कारण से फिर आगे जाकर के पश्चाताप होता है, तो उसके प्रति आपको सावधान रहना है। बाकी मैं आपको अब जो है वो तारीखों के हिसाब से मैं आपको बताने का प्रयास कर रहा हूँ। पहली और दूसरी तारीख ये आपके लिए व्यापार के लिए, साझेदारी के लिए और पति पत्नी के लिए ये दिन शुभ है, बढ़िया है। लेकिन तीन चार तारीख जो है वो आपके स्वास्थ्य को अच्छा परिणाम नहीं दे पाएंगे। स्वास्थ्य आपका नरम रह सकता है, तो उसका ख्याल रखें। यात्रा और कोई नया कार्य उसको स्थगित करें। पाँच छः सात आठ नौ दस ये कंटिन्यू छः दिन आपके लिए सुखद यात्राएं, सुखद परिणाम, भाग्योदय की शुरुआत, राजनेताओं से, राज्याधिकारियों से अपने कार्यों को जो है आप बनते हुए देखेंगे। पिता से भी आपको लाभ प्राप्त होगा और कई दिशाओं से आपके पास में धन का आगमन संभावित है। अब आगे चलते हैं तो आपकी ग्यारह और बारह तारीख, तो ग्यारह और बारह तारीख जो है ये आपके खर्चों की है, नुकसान की है। इस समय पर कोई भी धोखा, चीटिंग हो सकती है, तो उसके प्रति आपको सावधान रहना चाहिए। देन लेन के प्रति सावधान रहना चाहिए। कहीं भी इन्वेस्टमेंट जो है आपको नहीं करना है। लेकिन अब आप चलिए तेरह चौदह, पंद्रह, सोलह, सत्रह और अट्ठारह, उन्नीस और बीस तारीख, यानी ये आठ दिन तो आपके लिए बहुत ही गजब का परिणाम देने वाले हैं। घर के लिए, परिवार के लिए, कुटुंब के लिए, समाज के लिए, व्यापार के लिए, स्वास्थ्य के लिए, भाई और मित्रों के लिए, ये इन सबसे जो है आपको अच्छा सुख प्राप्त होगा, अच्छा माहौल आपका बनेगा और उसके अंदर एक उत्सव जैसा जो है संयोग आपको प्राप्त होगा। तो 21-22 तारीख ये आपके लिए थोड़ी सी चिंताजनक रह सकती है। इसके अंदर अकारण कोई चिंता हो सकती है, माँ का स्वास्थ्य आपका गिर सकता है, कोई गलत समाचार आपको प्राप्त हो सकता है, जिससे कि मन को जो है क्षोभ की प्राप्ति हो सकती है। और इसके बाद 23, 24, 25 तारीख ये विद्यार्थियों के लिए बहुत बढ़िया है। अगर इस समय पर कोई भी आपका कहीं इंटरव्यू है, कोई कंपटीशन है, कोई और एग्जाम है, तो उनके अंदर अच्छा परिणाम आपको प्राप्त होगा। 26-27 तारीख को आपको सावधान रहना है। इसके अंदर कोई भी अघटित घटना आपके साथ घट सकती है, कहीं भी कोई विवाद हो सकता है, कोई झगड़ा फसाद हो सकता है, तो उससे आपको सावधान रहना होगा। और 28-29 तारीख ये आपके लिए, व्यापार के लिए, परिवार के लिए, पत्नी के लिए ये जो है आपकी सुखद है। लेकिन 30 तारीख में आपका स्वास्थ्य गिर सकता है, नरम रह सकता है, तो उसके प्रति आपको सावधान रहना होगा। बाकी और कोई भी जानकारी की आपको आवश्यकता है तो इन नंबरों के ऊपर संपर्क करके, कार्यालय से अपॉइंटमेंट लेकर के, कार्यालय की सेवाएं अर्पण करके और आप जो भी कुछ जानना चाहते हैं वो जान सकते हैं, लाभ ले सकते हैं। नमस्कार।